Hello everyone, you all are watching IAS PCS Simplified. और हम लोग इस इस लेक्चर में इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं Ganga River System को कंप्लीट डिटेल से। बुक यूज़ करेंगे Ghatnachakra की, एमसीक्यू सीरीज़ है ये। Ganga River System मैं ऑलरेडी पढ़ा रखा हूँ आपको, पूरे की पूरी लेक्चर दे रखा हूँ Ganga River System पे। वो भी एक रिवीजन पोर्शन है, आप आराम से जाकर के उसको देख सकते हो। लेकिन अभी हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे, फिर एमसीक्यू पे जाएंगे, ठीक है ना। चलिए, तो Ganga River System कहाँ कहाँ उसकी ड्रेनेज पैटर्न है वो समझ लेते हैं। उत्तराखंड में, फिर Uttar Pradesh, then Bihar, West Bengal and Bangladesh में उसको पद्मा भी कहते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ हिल्स की जहां से उसके सोर्सेस निकलते हैं। हिल से आपको बांदरपूंछ, गोमुख, केदारनाथ, बद्रीनाथ, ये चार हिल्स हैं। इस चारों हिल से कुछ ग्लेशियर्स हैं उस पर। जैसे अगर हम लोग बात करें बांदरपूंछ हिल की तो वहाँ पे यमुनोत्री ग्लेशियर है। गोमुख की बात करें तो गंगोत्री ग्लेशियर है। केदारनाथ पे है चोराबाड़ी ग्लेशियर, बद्रीनाथ पे है सतोपंथ ग्लेशियर, ठीक है ना। अब इस ग्लेशियर से कुछ रिवर्स निकलती हैं। हम लोग बात करते हैं अब Ganga River System के बारे में। सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है अलकनंदा रिवर, जो कि ज्वाइन किया जाता है, किसके द्वारा ज्वाइन किया जाता है मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट थोड़ा सा। ज्वाइन किया जाता है आपको धौलागिरी रिवर के द्वारा, कहाँ पे, तो विष्णुप्रयाग में। धौलागिरी रिवर के द्वारा अलकनंदा रिवर को विष्णुप्रयाग में ज्वाइन किया जाता है। फिर जब वो आगे चलती है तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी से आके मिलती है नंदाकिनी रिवर। अच्छा, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी क्या होता है? मान लीजिए आप कोई फ्लो है, उस पर आप बैठ जाइए उस डायरेक्शन में और अपने लेफ्ट हैंड को देखिए, वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो जाएगा, एंड राइट बैंक को देखिए तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हो जाएगा। क्लियर है? तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो आप देखिए विष्णुप्रयाग से जब निकलती है रिवर तो ज्वाइन होती है नंदाकिनी रिवर के द्वारा। नंदाकिनी रिवर से ज्वाइन होती है नंदप्रयाग में, कहाँ पे, तो ये नंदप्रयाग हो गया। नंदप्रयाग से जब रिवर आगे निकलती है तो ज्वाइन होती है वो पिंडार रिवर के द्वारा। पिंडार रिवर भी उसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है और वो जुड़ती कहाँ पे है, कर्णप्रयाग में, ठीक है ना। उस जंक्शन को कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग कहेंगे। फिर जब रिवर आगे चलती है तो, तो चोराबाड़ी ग्लेशियर से निकलती है एक मंदाकिनी रिवर, जिसको हम लोग काली गंगा भी कहते हैं, वो जुड़ती है गंगा से। और कहाँ पे जुड़ती है, तो रुद्रप्रयाग में। फिर जब इसकी इनकी कॉम्बिनेशन आगे चलती है, आगे चलने के बाद आगे चलने के बाद भागीरथी भागीरथी रिवर आ, आती है आपको गंगोत्री ग्लेशियर से, वो मिलती है आपको देवप्रयाग में। देवप्रयाग में मिलने के बाद ये जो कंप्लीट बनती है वो होती है गंगा रिवर, ठीक है ना। तो Ganga is a combination of six river, छः रिवर से मिलकर बनी है। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, आपको सीक्वेंस याद होना चाहिए, चीज़ें याद होना चाहिए। और देखिए यमुनोत्री ग्लेशियर से यमुना निकली है, लेकिन वो आगे जाके प्रयागराज में मिलेंगी, तो अभी उसको हमको अब लोग उस पर फोकस नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब चलिए, अब जैसे गंगा आगे निकलना शुरू की, स्टार्ट निकली, तो आगे चलने के बाद आगे चलने के बाद हम लोग बात करते हैं कुछ उसकी अब जैसे देखिए इस पर आप बैठ जाइएगा, ठीक है ना, तो ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हो जाएगा, ये लेफ्ट बैंक हो जाएगा इस साइड वाला, ठीक है। तो राइट बैंक में देखते हैं कौन कौन। सबसे पहले हम लोग देखते हैं यमुना रिवर आके मिलती है प्रयागराज में, ठीक है ना, यमुना रिवर मिलेगी प्रयागराज में। अब अगर यमुना इतनी प्रोमिनेंट रिवर है कि हम हम लोग यमुना की भी कुछ रिवर्स के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग जानें तो चंबल रिवर, चंबल रिवर जो है यमुना से आके मिलती है। और अगर हम लोग बात करें चंबल कहाँ कहाँ फ्लो करती है, तो राजस्थान और एमपी में फ्लो करती है। चंबल जो है जानापू माउंटेन से निकलती है। चंबल की ट्रिब्यूटरी की बात कर लें तो एक काली सिंध रिवर है, ठीक है, जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है चंबल की, वो फिर पार्वती है, देन सिपरा है, ये सारी रिवर्स। और अगर लेफ्ट बैंक की बात कर ले तो बनास रिवर है। तो चंबल आके मिल गई आपको यमुना से। अब यमुना की बात कर लेते हैं कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी यमुना की, तो सिंध है, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, केन बेतवा इंटरलिंकिंग की बात भी चल रही है अभी, आपको पता होना चाहिए। यहीं पे पटना टाइगर रिजर्व है। तो ये हो गया आपको यमुना, जो कि प्रयागराज में आके गंगा से मिल जाती है। इसी तरीके से अगर हम लोग लेफ्ट बैंक की बात कर ले तो रामगंगा एक रिवर है जो कन्नौज में आके गंगा से मिलती है, उत्तराखंड से निकलती है। अब और आगे बढ़ेंगे तो Gomti river, Gomti river left bank tributary है गंगा की। गोमती की बात कर लें तो इसकी गोमती की ट्रिब्यूटरी है साई रिवर। हम अगर इसको याद करने की ट्रिक जानो तो गोसाई आप याद रख सकते हो, ठीक है। अब जब आप आगे बढ़ोगे तो घाघरा रिवर, ठीक है, इसकी ट्रिब्यूटरी है आरटीएसबी। इसको याद रखने का तरीका है, इसको मैं याद रखता हूँ rural telecom service, Bhopal, Bangladesh, Bihar, कुछ भी याद कर लो। तो इसकी ट्रिब्यूटरी क्या क्या हो गई, राप्ती, टीला, सेती, भेरी। घाघरा रिवर की जो ट्रिब्यूटरी हो गई वो राप्ती, टीला, सेती एंड भेरी। क्लियर है। आगे चलने के बाद सोनपुर नियर पटना में गंडक आके मिलती है और यहीं पे आपको एक और रिवर आपको देखने को मिल जाएगी गंगा में, तो वो है सोन। सोन आके आपको मिलती है जो मध्य प्रदेश से आ रही है, और सोन की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है नॉर्थ नॉर्थ कोयल रिवर। गंडक मिली, सोन मिली, ठीक है ना। ये पटना के लगभग सोनपुर या फतुहा के आसपास का रीजन है। और गंडक की अगर हम बात करें ट्रिब्यूटरी की तो त्रिशूल गंगा है, गंडक निकलती हिमालय से है। फिर आप आगे बढ़ोगे तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी में एक कोसी रिवर है जिसको सौरो ऑफ बिहार भी कहते हैं। सौरो क्यों कहते हैं? क्योंकि ये रास्ता बदलती है और फ्लड का बहुत बड़ा रीज़न है ये। फिर और आगे चलोगे तो महानंदा रिवर जो कि लास्ट रिवर है, ठीक है ना। आगे चलने के बाद एक फरक्का बैराज बनाया गया है। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि वाटर की एक रीजन में स्कारसिटी बहुत ज़्यादा हो रही थी। मान लीजिए इस रीजन में स्कारसिटी है, यहाँ बहुत ज़्यादा पानी मिल रहा है, तो एक बैराज बना के पानी को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। क्लियर है? जब ये फरक्का बैराज से यहाँ से गंगा निकलती है तो उसको हम लोग कहते हैं हुगली, हुगली रिवर।
और हुगली को ज्वाइन करती है दामोदर, हुगली को ज्वाइन करती है दामोदर, जिसको हम लोग रूर ऑफ इंडिया भी कहते हैं। यह निकलती है छोटा नागपुर प्लेट्यू से। और अगर हम लोग बात कर ले दामोदर की ट्रिब्यूटरी की, तो Barakar is a tributary of Damodar. Clear है? अब देखिए इसके बाद जब ये सारी रिवर्स जुड़ जाती हैं और फर्दर एक बात याद रखिएगा, जहां दामोदर और हुगली मिलती हैं उसको कहते हैं डायमंड हार्बर। फिर जब रिवर आगे निकलती है गंगा, तो वो ज्वाइन ज्वाइन होती है ब्रह्मपुत्रा रिवर के द्वारा, जिसको हम लोग जमुना कहते हैं इन बांग्लादेश। और जब गंगा गंगा को पद्मा कहते हैं इन बांग्लादेश, और जब गंगा ब्रह्मपुत्रा मिल जाती है तो मिलने के बाद उस रिवर को कंबाइंड रिवर सिस्टम कहते हैं मेघना रिवर सिस्टम इन बांग्लादेश। तो ये था हमारा क्विक रिवीजन। अब हम लोग इसके क्वेश्चंस पे चलेंगे। Ghatnachakra हमारा सोर्स होगा और कुछ भी नहीं, ठीक है ना। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन सीरीज पे। Ghatnachakra सोर्स है और कहीं भी नहीं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन देखते हैं, ये तो दूसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है the Ganga river is an example of, तो गंगा रिवर जो सिस्टम है वो एग्जाम्पल है एंटीसीडेंट ड्रेनेज पैटर्न का, ठीक है ना। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है the longest river in India. तो लॉन्गेस्ट रिवर कौन इंडिया का, तो ऑब्वियस है लॉन्गेस्ट रिवर की बात करें तो गंगा है, जिसकी लेंथ आपको 2525 किलोमीटर मिल जाएगी, ठीक है ना। तो Ganga River System जो है वो लॉन्गेस्ट रिवर है, 2525 किलोमीटर है इंडिया में। अगर हम लोग बात करें ये वेस्टर्न हिमालय से राइज होता है, साथ साथ में इंडियन स्टेट उत्तराखंड को उत्तराखंड से ही ओरिजिनेट होता है। मार्च 2017 में हाई कोर्ट ऑफ उत्तराखंड ने इसको डिक्लेयर कर दिया Ganga River System को लीगल पर्सन। मतलब क्या है कि आप उसको पॉल्यूट करते हो तो आप आप एक आप एक ऑफेंस करोगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। कह रहा है in Bangladesh river Ganga is known as, Bangladesh में रिवर गंगा को क्या कहते हैं, तो रिवर गंगा को पद्मा कहते हैं, जो कि एक लॉन्गेस्ट रिवर सिस्टम है इंडिया का। इसकी लेंथ अगर हम ड्रेनेज की बात करें तो इंडिया में 2415 किलोमीटर है, अगर लेंथ वाइज बात करें तो 2525 किलोमीटर है। यह इमर्ज होती है गंगोत्री ग्लेशियर से। गंगा जो है ज्वाइन किया गया है भील गंगा, भीलगना इन तेहरी एंड अलकनंदा इन देवप्रयाग। मैंने आपको ऑलरेडी पूरा का पूरा टाइमलाइन बता रखा है, आपको इन चीज़ों को देखने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद राजमहल हिल से फ्लो करते हुए बॉर्डर ऑफ झारखंड गंगा इंटर करती है बांग्लादेश में, फरक्का इन वेस्ट बंगाल। कहाँ पे, तो फरक्का एट वेस्ट बंगाल के पास, ठीक है। और यहाँ पे गंगा को पद्मा भी कहा जाता है। गंगा मर्ज होती है बांग्लादेश बांग्लादेश ब्रह्मपुत्रा में। ब्रह्मपुत्रा में मर्ज होने के बाद इसको मेघना कहा जाता है। मेघना रिवर फाइनली कहाँ पे डंप हो जाती है, तो बे ऑफ बंगाल में डंप हो जाती है। और ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा फॉर्म करते हैं। डेल्टा जो है गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा का, वो हुगली एंड मेघना रिवर बनाती है। क्लियर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। कहता है river Ganga after entering Bangladesh is known by which of the following name. Same answer Padma river. चलिए मोरिबुन डेल्टा है, Moribund delta is a sub division of which of the following delta. तो ये बिल्कुल बंगाल, बंगाल डेल्टा का ही सब डिवीजन है। इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए मोरिबुन डेल्टा जो है ना वो सब डिवीजन है बंगाल डेल्टा का। The moribund delta areas are the south western part of the country, south of the Ganges river where tributaries are highly silted. तो साउथ वेस्टर्न पार्ट ऑफ हमारे कंट्री में वहाँ पे ये फॉर्म करती है। अगर हम लोग बात करें तो ये जो रीजन होता है ना वो हाईली सिल्टेड होगा और साथ साथ में यहाँ पे ऑक्सबो लेक्स का फॉर्मेशन बहुत होता है। अब आप पूछोगे ऑक्सबो लेक क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई एक रिवर आ रही है, ठीक है, और बीच में क्या हुआ, वो थोड़ा सा डाइवर्ट होके अपने, अपने डायरेक्शन को चेंज करके ऐसे करके क्रॉस करके चली गई, ठीक है। कुछ समय बाद फिर वही रिवर इस तरीके से आ रही थी और इस तरीके से चली गई, तो यहाँ पे कट हो गया। जो यहाँ पे कट हो गया ना, तो यही बना लिया ऑक्सबो। ऑक्सबो शेप का लेक बन गया यहाँ पे, यहाँ पे एक लेक बन गया। जैसे कांवरताल लेक है जो कि गंडक रिवर के द्वारा बनाया गया है बिहार में, बिहार के बेगूसराय में है, उसको वो भी एक फॉर्म है ऑक्सबो लेक का, ठीक है। अब देखिए जैसे कुछ एरिया जान लीजिए, जैसोर, कुसुटिया एंड फरीदपुर, यहाँ पे ऑक्सबो लेक्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा है ऑन एंटरिंग बांग्लादेश गंगा को क्या कहते हैं, तो हर बार एक ही क्वेश्चन, पद्मा। आगे बढ़ते हैं। India and Asia first, India and Asia का पहला dolphin research centre NDRC is being set up on the bank of Ganga river at Patna में बनाया गया है। डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो है वो पटना में बनाया गया है, ठीक है ना, इस बात का ख्याल रखिएगा। गैंगेटिक डॉल्फिन्स वहां मिलते हैं। अब हम लोग बात करते हैं Sundarban delta is formed by the river. Sundarban delta किसके द्वारा बनाया था, तो ये गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा रिवर के द्वारा बनाया जाता है। और सुंदरबन डेल्टा जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा है, formed by river Ganga, Brahmaputra and मेघना। बेसिकली गंगा, ब्रह्मपुत्रा एंड मेघना होता है, मेघना is the combination of Ganga and Brahmaputra, ठीक है ना। Two third of the Sundarban delta is in Bangladesh while the rest is in India. अब क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। कह रहा है the Ganga river is highly polluted river. Yes, this is correct, no doubt in that. Reason कह रहा है कि कोई भी एक रिवर होलियर होगी तो वो रिवर ज़्यादा पॉल्यूटेड होगी, तो ऐसा नहीं है। कहीं कहीं क्या होता है, किसी रिवर को अगर होलियर मानते हैं, पवित्र मानते हैं, तो उसको बहुत साफ रखा जाता है, तो ये केस नहीं है। बस ये गंगा का ऐसा एक्सेप्शन हो सकता है, लेकिन हर जगह ये पॉसिबल नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा C, that is A is correct but R is not the, R is not correct, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है the depth of Gangetic alluvial soil below the land surface is about, ये होता है लगभग 6000 मीटर के आसपास। देखिए एलुवियल सॉइल क्या होता है, एलुवियल सॉइल वो सिल्ट होता है, वो इरोजनल सॉइल होता है जो कि लाया जाता है रिवर के द्वारा माउंटेनस, माउंटेन्स के रॉक्स के टुकड़े को ले लेके धीरे धीरे वो सॉइल में कन्वर्ट करता है। एक बात मैं आपको बता दूं, एलुवियल सॉइल दो तरीके का होता है, एक होता है बागर एलुवियल सॉइल, एक होता है खादर एलुवियल सॉइल। बागर और खादर सिर्फ और सिर्फ ओल्डर और न्यूअर एलुवियल कहने का मतलब यही होता है कि कोई सॉइल ओल्डर है तो वो बागर है, कोई सॉइल न्यूअर है तो तो वो खादर है, ठीक है। जो, जो रिवर के बेड के पास है वो खादर है, जो दूर है वो भागर है, ठीक है ना। इस तरीके से याद रखिएगा। और हम लोग depth, depth of Gangetic alluvial soil की बात कर ले तो लगभग लैंड सरफेस से 6000 मीटर के आसपास होती है। According to Oldham the depth of Gangetic alluvial soil below the land surface is about 4000 to 6000 metre and according to Glennie, ये अलग अलग थ्योरीज हैं, आपको ध्यान रखना होगा। ग्लेनी के अकॉर्डिंग 2000 मीटर एंड ओल्ड, ओल्डहैम के थ्रू 4000 से 6000। अब क्वेश्चन में कुछ नहीं पूछा है तो हम लोग ओल्डहैम को समझ कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, कह रहा है examine the following statement and select the correct answer by using the code given below. तो क्या कह रहा है, देवप्रयाग जो है वो लोकेटेड है confluence of Bhagirathi and Alaknanda river. मैंने आपको ऑलरेडी अभी टाइमलाइन बताया तो उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। उसी तरीके से Rudraprayag is located on the confluence of Mandakini and Alaknanda river, बिल्कुल ये भी करेक्ट है, ठीक है। और अलकनंदा फ्लोज फ्रॉम बद्रीनाथ, ये भी सही है। तो 1 2 3 तो आपका करेक्ट है, ये तो सही है। Kedarnath is considered as a biggest seat establish by Adi Shankaracharya, तो ये थोड़ा सा डाउट वाला है क्योंकि यहाँ पे बिगेस्ट कह दिया। इस तरीके चीज़ को फोकस कीजिएगा जहाँ पे ये क्लेम करे कि वो सबसे टॉप, सबसे बेस्ट, सबसे हार्ड, सबसे बेटर, बिगेस्ट, तो इस पर थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, वो हाई चांसेस होता है कि वो क्वेश्चन रॉन्ग होगा। तो यहाँ पे 1 2 3 तो एब्सोल्युटली करेक्ट है, तो ऑप्शन हमारा ये हो जाएगा। हम लोग इसके एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। देखिए ये सब देखने की जरूरत नहीं है 1 2 3 क्योंकि हम लोगों ने जान रखा है। ऑप्शन 4 देखते हैं। देखिए बद्रीनाथ जो है ना वो स्टेब्लिश किया गया था as a major pilgrimage site by the Adi Shankaracharya, not Kedarnath. तो केदारनाथ के द्वारा, केदारनाथ को नहीं किया गया था, बद्रीनाथ को किया गया था आदि शंकराचार्य के द्वारा डेवलप। इस बात का ख्याल रखना है आपको। और यहाँ ये 12 जो ज्योतिर्लिंग हैं उसमें से एक है लॉर्ड, लॉर्ड शिवा का, इंडिया में जो 12 ज्योतिर्लिंग है उसमें से एक है। केदारनाथ को समाधि स्थल ऑफ आदि शंकराचार्य भी कहा जाता है, तो ऑप्शन 4 रॉन्ग है, याद रखिएगा। बद्रीनाथ नहीं, ये जो था केदारनाथ नहीं बद्रीनाथ होगा इसका answer. That is Badrinath is considered as the biggest seat establish by Adi Shankaracharya, तो यहाँ बद्रीनाथ होगा, केदारनाथ नहीं होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कौन, कौन सी रिवर, किस किस रिवर के कॉन्फ्लुएंस पे कौन कौन सा प्रयाग बसा हुआ है, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया, अलकनंदा धौलीगिरी विष्णु प्रयाग पे है, नंदाकिनी नंद प्रयाग, उसी तरीके से पिंडार रिवर और formation of that river combined river वो है आपको कर्णप्रयाग पे, मंदाकिनी आपको रुद्रप्रयाग पे मिल जाएगी। तो देखिए तो आप देखिए, अगर आपको पहले हम लोग बात कर लेते हैं रुद्रप्रयाग रिवर के बारे में, रुद्रप्रयाग जंक्शन के बारे में, तो रुद्रप्रयाग के पास मंदाकिनी मिलनी ही चाहिए। मंदाकिनी रिवर और सारी रिवर जो मिक्स होकर आ रही है वहीं पे रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग के का जंक्शन होगा। तो मंदाकिनी रिवर को देखिए और उसको मैच कराइए, तो रुद्रप्रयाग से मंदाकिनी हो गया हमारा। नंदप्रयाग की बात कर ले हम लोग, तो नंदप्रयाग में नंदाकिनी रिवर आनी ही चाहिए, तभी तो नंदाकिनी रिवर आके मिलती है with combination of Alaknanda Dhaulagiri, Vishnuprayag से निकलती है और फिर नंदाकिनी रिवर आके मिलती है, तो वही तो नंदप्रयाग हुआ। तो नंद, नंदाकिनी रिवर यहाँ कहीं दिख ही नहीं रही है, तो ऑप्शन में तो नंद, नंदाकिनी रिवर है ही नहीं, तो इसको हम लोग पॉज करते हैं। अब हम लोग कर्णप्रयाग की बात कर लेते हैं। अगर कर्णप्रयाग चाहिए आपको तो पिंडार रिवर चाहिए, कर्णप्रयाग चाहिए तो आपको पिंडार रिवर चाहिए, तो चलिए पिंडार रिवर तो हमें मिल गया, तो हमारा ये हो गया सी थ्री। अब हम लोग देवप्रयाग की बात कर लेते हैं, तो देवप्रयाग जंक्शन आपको मिलेगी जब आपको भागीरथी रिवर चाहिए, तो डी का वन हो गया, यहाँ भागीरथी मिल गई। कर्णप्रयाग का पिंडार थ्री हो गया। बी का नहीं मिल पा रहा है नंदप्रयाग, तो यहाँ पे बी ऑप्शन अगर हम लोग देखें तो ए का हो गया आपको टू, ए का हो गया टू, हमारा आंसर ये होना चाहिए। लेकिन नंदप्रयाग का नंदाकिनी रिवर है ही नहीं। कर्णप्रयाग हमारा दे रखा है अलकनंदा, ये भी सही है। देवप्रयाग हमारा दिया दे रखा है भागीरथी, ये भी सही है। तो ऑप्शन बी जाना चाहिए, लेकिन एक, एक ऑप्शन यहाँ मैच नहीं है, वो ऑप्शन आपको नंदप्रयाग का। तो लेकिन यूपीपीसीएस ने इसको बी माना था, ठीक है, लेकिन इनको क्वेश्चन को और क्लियर करना चाहिए था। क्वेश्चन नंबर तेरह पर चलते हैं, कहता है भागीरथी और अलकनंदा, भागीरथी और अलकनंदा रिवर कहाँ पे मिलती है? तो बात हो रही है आपको भागीरथी रिवर की और अलकनंदा रिवर की, तो मिलती है आपको देवप्रयाग में। देवप्रयाग में मिलती है, आपको याद होना चाहिए, मैंने ऑलरेडी बता रखा है, एक बार मैं फिर से शॉर्ट में तेजी से बताता हूँ। देखिए यहां से आई आपको Alaknanda river, Alaknanda river join की गई, तो देखिए तो सबसे पहले आपको अलकनंदा रिवर जो कि सतोपंथ ग्लेशियर से निकल के आई, फिर उसको ज्वाइन किया गया धौला धौलागिरी रिवर के द्वारा। तो कहाँ पे ज्वाइन हुआ? तो ये ज्वाइन हुआ आपको विष्णु प्रयाग में, ठीक है ना। विष्णु प्रयाग में ज्वाइन होने के बाद जब ये रिवर आगे बढ़ी, ठीक है ना, तो आगे बढ़ने के बाद एक रिवर आके मिली, वो रिवर थी नंदाकिनी। कौन सी रिवर थी? नंदाकिनी। क्लियर है? नंदाकिनी रिवर मिली आपको यहाँ पे, जो जंक्शन हुआ उसको कहा दिया नंदप्रयाग। उसके बाद नंदप्रयाग में मिलने के बाद, नंदप्रयाग से आगे बढ़ने के बाद जब ये कॉम्बिनेशन ऑफ रिवर आगे बढ़ी तो इसको इसको ज्वाइन किया गया किसके, कौन से रिवर के द्वारा? पिंडार रिवर के द्वारा। पिंडार रिवर जहां पे ज्वाइन करता है इस कॉम्बिनेशन ऑफ रिवर्स को, उसको कहते हैं कर्णप्रयाग। इस रीजन को कहेंगे कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग। क्लियर है? कर्णप्रयाग में जब ये रिवर की कॉम्बिनेशन आगे बढ़ती है तो ऊपर से चोराबारी ग्लेशियर जो कि केदारनाथ हिल से निकल के आती है, वहां से आती है मंदाकिनी रिवर, जिसको हम लोग काली गंगा भी कहते हैं, वो आके मिलती है रुद्रप्रयाग में। रुद्रप्रयाग से ये कॉम्बिनेशन चलने के बाद ऊपर से गंगोत्री ग्लेशियर से निकल के आती है भागीरथी रिवर, और वो आके मिलती है आपको देवप्रयाग में। ये जंक्शन हो गया देवप्रयाग, और यहाँ से गंगा निकल के चलती है। तो Ganga is the combination of all the six river, आपको इतना ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो भागीरथी और अलकनंदा, तो आप आराम से देवप्रयाग मारिए, आगे बढ़िए, ठीक है। आपको ये टाइमलाइंस याद होना चाहिए, कैसे कैसे कहाँ कहाँ कौन कौन से जंक्शन पे मैच हो रही है। एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आसान हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है which of the following is the place of confluence of Alaknanda and Bhagirathi. तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया अलकनंदा एंड भागीरथी का कौन सा कॉन्फ्लुएंस है, तो देवप्रयाग है। कह रहा है at which of the following town the Alaknanda and Bhagirathi combine to form river Ganga. तो याद रखिएगा अलकनंदा एंड भागीरथी कहाँ पे मिलती है जो फॉर्म करती है एक्चुअल रिवर गंगा की, तो वो है आपको देवप्रयाग में, ठीक है ना। अब चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है which with which drainage system और main river of in Mandakini associated. तो मंदाकिनी किससे एसोसिएटेड है, एक बार आप सोच के देखिएगा, तो बिल्कुल वो अलकनंदा से एसोसिएटेड है, अलकनंदा से मिलके ही वो आगे फॉर्म करती है। देखिए मंदाकिनी रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है, चोराबारी टाल, जिसको चोराबारी ग्लेशियर भी कहते हैं, ये आपको केदारनाथ हिल पे है। और ये किसके द्वारा कंटिन्यूअल रहती है, मतलब हमेशा। तो मंदाकिनी ओरिजिनेट होती है चोराबारी ग्लेशियर से, जिसको फेड किया जाता है उस ग्लेशियर, उस रिवर में फेड किया जाता है वासुकी गंगा रिवर से। कहाँ पे, तो सोनप्रयाग में। ये बाद में मर्ज हो जाती है काली गंगा। काली गंगा किसको कहते हैं, मंदाकिनी रिवर को कहते हैं, near Kalimath temple and with Madhyameshwar Ganga near Ukhimath, Ukhimath. बाद में यह अलकनंदा से रुद्रप्रयाग में, जो कि साउथ ऑफ बद्रीनाथ में आके मर्ज होती है। अलकनंदा इमर्ज होती है सतोपंथ पीक ग्लेशियर से, एंड इसको सतोपंथ ताल भी कहते हैं। यह लोकेटेड है आपको Alkapuri, north east of Shivalinga peak. Famous Panchprayag and Badri Vishal pilgrimage यहीं पे सिचुएटेड है अलकनंदा रिवर के बैंक पे। क्लियर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। कह रहा है name the river which flows between Kedarnath and Rudraprayag. Kedarnath and Rudraprayag के बीच में कौन सी रिवर फ्लो करती है, तो वो है आपको मंदाकिनी रिवर। इसके बारे में ऑलरेडी हम लोग टाइमलाइन बात कर चुके हैं, ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर एटीन चलते हैं। Along which of the following river bank the famous temple of Badrinath. Badrinath का जो फेमस टेम्पल है वो कहाँ पे लोकेटेड है, वो लोकेटेड है आपको किस रिवर के बैंक पे, तो अलकनंदा के बैंक पे। तो देखिए the famous Badrinath temple is situated near the bank of Alaknanda river, while Kedarnath temple is located near the bank of Mandakini. Kedarnath है मंदाकिनी पे और अलकनंदा है आपको याद रखिएगा बद्रीनाथ टेम्पल के, बद्रीनाथ टेम्पल है अलकनंदा के बैंक पे। अगर हम लोग बात करें longest flowing river in India की, तो वो है गंगा, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर। गंगा रिवर का लेंथ है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर। गोदावरी है चौदह सौ पैंसठ, नर्मदा रिवर है तेरह सौ बारह, महानदी है आठ सौ इक्यावन। महानदी रिवर पे कौन सी डैम है आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना। ये कटक से बहती है, याद रखिएगा। अच्छा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलते हैं। कह रहा है the Bhagirathi river originates from. Bhagirathi कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो गंगोत्री ग्लेशियर आपको पता है, गोमुख हिल से। तो गोमुख हिल के किस कौन से ग्लेशियर से, तो गंगोत्री ग्लेशियर से, गंगोत्री ग्लेशियर से।
अब देखिए, identify the only tributary of river Ganga which rises in the plain. ऐसी सिर्फ एकमात्र ट्रिब्यूटरी कौन सी है रिवर गंगा की जो कि राइज होती है प्लेन में, तो वो है गोमती। याद कीजिए गोमती, मैंने आपको बताया ना गोसाई, गोमती की। अब गोमती की ट्रिब्यूटरी बता दीजिए एक फटाक से, तो गोमती की ट्रिब्यूटरी है आपको साई रिवर, ठीक है ना। तो गोमती एकमात्र ऐसी ट्रिब्यूटरी है जो ओरिजिनेट ही होती है प्लेन से, बाकी सारी आपको हिल से ही होती है, लेकिन गोमती जो है वो गंगा की ट्रिब्यूटरी है, लेकिन वो प्लेन से ही निकलती है। होप की क्लियर होगा। ये आपको कहाँ से निकलती है ये भी सुन लीजिए, गोमत ताल है एक पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में, वहाँ से निकलती है। देखिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 पे चलते हैं। Among the following tributary which one which one is the part of Ganga river basin. तो इसमें से कौन सी सी ट्रिब्यूटरी है जो कि गंगा रिवर बेसिन की पार्ट है? देखिए नॉर्थ कोयल अगर आपको याद होगा ना, तो झारखंड के छोटा नागपुर प्लेट्यू से जो रिवर निकलती है दामोदर, उसकी ये सॉरी सोन रिवर की ये ट्रिब्यूटरी है। I am extremely sorry for this. Son की ट्रिब्यूटरी है जो कि झारखंड से फ्लो करती है, आपको क्लियर होना चाहिए। यह जो सोन रिवर है ना, इस नॉर्थ नॉर्थ कोयल जो है ना वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है सोन रिवर की, राइट से राइट से आके जुड़ जाती है। सोन रिवर जो है ना वो दूसरी सबसे लार्जेस्ट है, पहली यमुना है जो कि ट्रिब्यूटरी है गंगा की। अगर हम लोग बात करें ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा की तो यमुना सबसे बड़ी है, उसके बाद सोन रिवर ही है second second most longest river के टर्म में, ठीक है ना। साथ में ही गंगा रिवर जो है वो southern southern part Ganga near Patna में आकर के ये लोग कन्फ्लुएंस बनाती है, सोन रिवर आके मिल जाती है। अगर हम लोग सदर्न कोयल की बात कर लें तो ये फ्लो होती है झारखंड एंड उड़ीसा में। Southern Koel river flows in association with the northern Karo river and as the Koel river which joins the Sankh river near Rourkela in Orissa. Rourkela steel plant आपको याद होना चाहिए। एज द ब्राह्मणी रिवर, तो एज ए ब्राह्मणी रिवर वो फ्लो करती हैं राउरकेला उड़ीसा में। <clears throat> अब हम लोग बराकर रिवर सिस्टम की बात कर लें तो आपको पता होना चाहिए बराकर जो है वो दामोदर की ट्रिब्यूटरी है, दामोदर जिसको रूर ऑफ इंडिया भी कहते हैं, जो छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकलता है, ठीक है ना। चलिए <clears throat> अब देखिए इसी के साथ साथ बराकर भी है, नॉर्थ कोयल है, ये दोनों क्या है गंगा रिवर वैली सिस्टम में आती है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा more than one of the above, तो आंसर हो जाएगा ई। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है Yamuna become becomes a dead river between Delhi and Agra most of the year. तो ये तो एब्सोल्युटली करेक्ट है। यहाँ पे इंडस्ट्रियल प्लस आप कह सकते हो डोमेस्टिक डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा होता है, मतलब गंदगी, केमिकल, फर्टिलाइजर्स, ये सब बहुत ज़्यादा इसमें डंप होता है, तो पूरे साल ये डेड रिवर है, कंप्लीट डेड है दिल्ली और आगरा के बीच में।
अब पूछ रहा है यमुना जो है वो नॉन पेरिनियल रिवर है। नॉन पेरिनियल कहने का मतलब वो साल भर नहीं चलती है, तो ये गलत है। वो है पेरिनियल रिवर, लेकिन उसको हम लोग अपने कर्मों से मार चुके हैं। तो ऑप्शन ए तो हमारा एब्सोल्युटली करेक्ट है, बट बी करेक्ट नहीं है। Yamuna is a perennial river, तो सिर्फ और सिर्फ ए होगा, और रीजन फॉल्स है तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। थोड़ा सा जान लेते हैं। Yamuna become a dead river between Delhi and Agra most of the year because of the domestic discharge and industrial waste in Delhi, Ghaziabad, Mathura, Agra. तो असर्शन ए करेक्ट है, लेकिन ये पेरिनियल रिवर है, नॉन पेरिनियल नहीं है, तो आर फॉल्स है। कह रहा है which one of the following river is not a tributary of Yamuna. Yamuna की ट्रिब्यूटरी कौन नहीं है? तो यमुना की ट्रिब्यूटरी कौन कौन नहीं है, आपको मैंने ऑलरेडी बताया ना, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, बेतवा, चंबल, सिंध, मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो बेतवा है, केन है, चंबल है, तो रामगंगा नहीं है, तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा डी आंसर। हमेशा टाइमलाइन पे जाइए, टाइमलाइन आपको दिमाग में रहेगा तो कुछ भी दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है the river Yamuna originates from. Yamuna कहाँ से ओरिजिनेट होती है? तो यमुना रिवर ओरिजिनेट होती है आपको बांदरपूंछ से। याद करिए मैंने आपको यमुनोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, हिल है आपकी बांदरपूंछ। क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या कह रहा है, consider the following tributaries of river Yamuna and arrange them in from west to east. आपको वेस्ट टू ईस्ट में सजाना है यमुना की ट्रिब्यूटरी। मैं आपको अभी जस्ट टाइमलाइन ड्रॉ करके बताता हूं किस तरीके से होगा। देखिए अब हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए ये यमुना रिवर है, ऐसे आकर के गंगा से मिलती है। गंगा से कहाँ मिलती है? ये गंगा रिवर जा रही है, ये मिलती है आपको प्रयागराज में, ठीक है, प्रयागराज में मिल रही है आपको। अब हम लोग बात करते हैं, यहाँ से आकर के मिली एक Chambal river. West to east की बात करेंगे तो वेस्ट टू ईस्ट इसी डायरेक्शन में आपको मूव करना पड़ेगा। चंबल हो जाएगा, फिर सिंध हो जाएगा, फिर बेतवा हो जाएगा, फिर केन हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको चंबल की ट्रिब्यूटरी नहीं बताऊंगा क्योंकि हाँ यमुना की ट्रिब्यूटरी में जानना है। तो अब ऑप्शन में देख लेते हैं हम लोग। पहले आ जाइए वेस्ट टू ईस्ट जाना है तो सबसे पहले आपको मूव करना पड़ेगा, चंबल हो जाएगा तो पहला चार हो जाएगा, फिर सेकंड, हाँ फिर हो जाएगा आपको सिंध, तो सिंध फोर थ्री, फिर हो जाएगा Betwa one two, four three one two, four three one two option A हमारा करेक्ट आंसर। आगे बढ़ जाएंगे, बस थोड़ा सा टाइमलाइन को ध्यान रखिएगा, रटने की कुछ भी जरूरत नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है which of the following river does not fall into river Yamuna. Yamuna में कौन फॉल नहीं करती है? तो केन फॉल करती है, बेतवा चंबल फॉल करती है, लेकिन सोन रिवर, सोन रिवर गंगा में फॉल करती है। गंगा में कहाँ फॉल करती है? Near Patna, near by Patna, Sonpur के आसपास में, फतुहा वाले रीजन में, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखते हैं, कहता है which of the following river does not join the river Chambal. Chambal river को कौन सी रिवर नहीं ज्वाइन करती है? तो चंबल आपको पता होना चाहिए, चंबल आपको जनापू माउंटेन से निकलती है और चंबल चंबल को ज्वाइन करती है सिंध, काली सिंध, पार्वती, सिपरा, बनास रिवर। तो देखिए काली सिंध ज्वाइन करती है, पार्वती ज्वाइन करती है, सिपरा ज्वाइन करती है, और लेकिन बेतवा नहीं करती है। केन बेतवा डायरेक्ट यमुना की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है ना। तो हमारा आंसर हो जाएगा बेतवा। हम आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा कुछ रिसर्च करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए you can join my Telegram channel IAS PCS Simplified, आपको वहाँ पे इसकी पीडीएफ मिल जाएगी कंप्लीट की कंप्लीट। और अगर वो Ganga River System वाली भी चाहिए तो वो भी मिल जाएगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 29 क्या कह रहा है, Betwa river originate from. Betwa कहाँ से ओरिजिनेट, ओरिजिनेट होता है भाई? बेतवा रिवर ओरिजिनेट होता है आपको विंध्यन रेंज से। दो रेंज है, एक आपको है तुम, एक आपको है तो बेतवा रिवर जो है वो ओरिजिनेट होती है विंध्यन रेंज से। आपको पता होना चाहिए विंध्यन रेंज जो है, विंध्यन माउंटेन रेंज जो है वो रायसेन डिस्ट्रिक्ट में लगभग उसकी जो मैक्सिमम एल्टीट्यूड है 576 मीटर है, मैक्सिमम नहीं एल्टीट्यूड। अगर हम लोग बात करें ये यमुना रिवर को ज्वाइन करती है हमीरपुर में, उत्तर प्रदेश में। अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे, कह रहा है which valley of the following river is known as deep ravines. Deep ravines कौन से वैली को कहते हैं? तो वो कहते हैं आपको चंबल, चंबल रिवर वैली को, चंबल रिवर वैली जिसको डीप रेवाइंस भी कहते हैं। और चंबल जो होता है यह नाम किससे पड़ा है रेविंस? तो ये बीहड़ से या बैडलैंड से पड़ा है। बैडलैंड कहने का मतलब जहाँ पे एक तो पहली बात बीहड़ आपको पता होगा वहाँ पे डाकुओं का बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी था, दूसरा वहाँ छुपना आसान होता है, वहाँ पे खाना पीना और जी, जीना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। या इरोडेड लैंड पैटर्न्स होता है जो रिवर के आसपास बनता है। चंबल रिवर एक ट्रिब्यूटरी है यमुना रिवर की जो सेंट्रल इंडिया में तो फॉर्म करता है ग्रेट गैंगेटिक ड्रेनेज सिस्टम का भी एक पार्ट है। चंबल की ट्रिब्यूटरी मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। अगर आप देखिए तो काली सिंध ये आपको इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, पार्वती, सिपरा और बनास उसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। बेतवा रिवर कहाँ पे ज्वाइन करता है? Betwa river joins the Yamuna river को ज्वाइन करता है, बिल्कुल। केन, बेतवा, सिंध एंड चंबल, केन, बेतवा, सिंध एंड चंबल आपको यमुना रिवर सिस्टम का ट्रिब्यूटरी है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है Indonesia does not share its land boundary with which of the following country. अब देखिए ये कंप्लीट आपको मैपिंग का क्वेश्चन है। मैप पे जाइए, एक मैप अपने पास हमेशा रखा कीजिए, मैप पे खेलिए, ठीक है ना। तो इंडोनेशिया जो है वो किसके साथ लैंड बाउंड्री शेयर नहीं करता है? तो आंसर है उसका ब्रुनई, ब्रुनई के साथ नहीं करता है, ठीक है ना। अब बताना है आपको इंडोनेशिया की कैपिटल कहाँ शिफ्ट हुई है। इंडोनेशिया कैपिटल कहाँ शिफ्ट हुई है आपको मैं प्रोविंस बता देता हूँ, कालीमंतन, लेकिन आपको ये बताना है कि कहाँ पे शिफ्ट हुई है। तो इंडोनेशिया जो है ना वो लैंड बाउंड्री ब्रुनई के साथ शेयर नहीं करता है। इंडोनेशिया शेयर लैंड विथ किसके किसके साथ करता है? तो मलेशिया के साथ, on the island of Borneo and Sebatik and Papua New Guinea, on the island of New. देखिए अब हम लोग बात कर ले पापुआ न्यू गिनिया की, तो ये आइलैंड है न्यू न्यू गियाना का, and Timor Leste East Timor island है तिमोर का। ज़्यादा नहीं घुसना है, मैपिंग का क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं, which of the following tributaries of Ganga river system flow northward. कौन सा ऐसा ट्रिब्यूटरी है किसका? तो Ganga River System का, जो कि फ्लो करता है नॉर्थवर्ड, नॉर्थवर्ड फ्लो करता है, तो वो है आपको सोन रिवर सिस्टम। याद रखिए गंगा आ रही है इस तरीके से, ठीक है ना, गंगा आ रही है इस तरीके से, सोन ऐसे आकर के मिलती है कहाँ पे? पटना के पास। सोन की अगर हम ट्रिब्यूटरी की बात कर ले तो नॉर्थ कोयल रिवर, ठीक है।
एकदम याद होना चाहिए आपको, एकदम याद होना चाहिए। आप देखिए एक तरीके से आप बिहार के मैप को देखिएगा ना, मान लीजिए ये बिहार मैप है, ठीक है, तो गंगा यहाँ से निकली, सोन ऐसे आके मिलती है, ठीक है, सोन यहाँ पे आके मिलती है, तो ये क्या नॉर्थवर्ड ही तो फ्लो हो रही है ना, मतलब साउथ से नॉर्थ की तरफ फ्लो हो रही है। क्लियर है, बेसिक उसमें उलझना नहीं है, कंसेप्ट को क्लियर रखना है। जब भी आपको left bank right, right bank confusion हो, रिवर पे बैठ जाइए आप, रिवर जिस फ्लो डायरेक्शन में फ्लो कर रही है उधर देखिए, आपकी राइट हैंड राइट ट्रिब्यूटरी, आपकी left hand left left tributary है। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है which river among the following does not join the Ganga river from left. Left से कौन सी Ganga River System को ज्वाइन नहीं करती है? तो बिल्कुल वो है सोन रिवर, ठीक है ना, वो कौन सी रिवर है? वो है सोन रिवर जो है, जो गंगा को लेफ्ट से ज्वाइन नहीं करती है। लेफ्ट से कौन कौन ज्वाइन करती है ये देख लेते हैं हम लोग। रामगंगा, गोमती, गोमती की ट्रिब्यूटरी साई, ठीक है, फिर घाघरा, घाघरा की R T S B, Rapti Chila Seti Bheri, फिर गंडक, गंडक की त्रिशूल गंगा, फिर कोशी, महानंदा, ये सारी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। राइट बैंक से कोशी है, यमुना है, क्लियर है, सॉरी राइट बैंक से सोन है, यमुना है। 35 बात कर लेते हैं, which range act as water divide, water divide between Yamuna and Son. Yamuna and Son के बीच में ऐसी कौन सी हिल है, कौन सी रेंज है जो वाटर डिवाइड की तरह काम करती है? तो कैमूर रेंज है। कैमूर रेंज आपको पता होगा रोहतास डिस्ट्रिक्ट में फैली पड़ी है, ठीक है। आप अगर बिहार का कॉर्नर देखोगे, बिहार, ये मान लीजिए ये बिहार है, तो ये जो रीजन होता है ना, यहीं पे कैमूर हिल्स आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। ये थोड़ा सा विंध्यन का भी पार्ट है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। कैमूर रेंज जो है ना वो फॉर्म करती है वाटर सेट और divides two major rivers peninsular India का, कौन कौन सा? सोन रिवर साउथ में and the Tons, a tributary of Yamuna on the north, ठीक है, टोन्स भी याद रखिएगा। कह रहा है which one the following river joins the Ganga at Fatuha, Fatuha Patna, Patna के रीजन में कौन सी रिवर ज्वाइन करती है? तो पुनपुन रिवर ज्वाइन करती है गंगा को फतुहा के पास। पुनपुन रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है? प्लेट्यू से, झारखंड से, छोटा नागपुर प्लेट्यू से ओरिजिनेट होती है, इंटर करती है Aurangabad district of Bihar and फिर बाद में गंगा को ज्वाइन करती है नियर फतुहा पटना। पटना एकदम पटना के नजदीक में एक फतुहा है, वहाँ पे मोरहर एंड दरगाह जो है, मोरहर एंड दरगाह ये दोनों ट्रिब्यूटरी है पुनपुन की, याद रखिएगा। मोरहर एंड दरगाह जो है वो ट्रिब्यूटरी है पुनपुन की। अब हम बात कर लेते हैं which one of the following river does not flow through the state of Uttar Pradesh. कौन सी ऐसी रिवर है जो उत्तर प्रदेश से फ्लो नहीं करती है? डज नॉट लिख रहा है, डज नॉट, ठीक है ना। तो, तो कौन नहीं करती है? तो गंडक नहीं करती है भाई। गंडक देखिए, आप देखिएगा ना, हिमालय, हिमालय से निकलती है, बिहार से होकर गंगा में मिल जाती है, इसमें कोई इंटरलिंकिंग ही नहीं है गंडक रिवर की। सोन बाउंड्री बनाती है between Bihar and UP and UP. Hindon river आपको पता होगा, अगर हिंडौन रिवर से आपको नहीं पता होगा तो आप एक बार जान लीजिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन में अगर हम लोग चले जाए तो इसकी एक्सटेंशन याद रखिएगा, टॉप पे मांडा, श्रीनगर, हिंडौन, यूपी, वहाँ पे तक उसकी एक्सटेंशन थी, ये बात याद रखिएगा। तो हाँ, शारदा रिवर भी है तो गंडक नहीं है, आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38 देख लेते हैं। कह रहा है which of the following river is not the part of Indian Ganga river basin. कौन सा ऐसा रिवर है जो पार्ट नहीं है इंडियन गंगा रिवर? अच्छा, इंडियन क्यों कहा भाई? क्योंकि Ganga River Basin आपको बांग्लादेश में मिल जाएगा। तो पुनपुन है उसका पार्ट, ठीक है ना, अजय रिवर है, जलांगी रिवर है, जोंक रिवर नहीं है। जोंक अगर हम बात करें, जोंक टेल, जोंक टेल ये किसकी है? ये आपको महानदी की है, याद कीजिएगा। जोंक टेल Jot and Tel, Jonk Jot Tel, ये आपको महानदी की है। तो जोंक रिवर जो है वो ट्रिब्यूटरी है महानदी की, जो कि फ्लो होती है उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़ में। महानदी रिवर पे ही कटक, कटक से, महानदी के बैंक पे कटक सिचुएटेड है। कटक जहाँ पे आपको सुभाष चंद्र बोस की बर्थ प्लेस है, कटक जहाँ पे राइस फैक्ट्री ऑफ इंडिया है, कटक जहाँ पे बिरसा मुंडा स्टेडियम है। कटक की अगर हम बात कर ले तो वहाँ पे हीराकुंड डैम है, जो कि लार्जेस्ट अर्थन डैम है हमारे इंडिया का, ठीक है ना। ये था हमारा Ganga River System. अगर हम इसी तरीके से कंटिन्यू रखेंगे, अगर आपको लेक्चर अच्छी लगती है, इसकी पीडीएफ चाहिए तो you can join the Telegram channel IAS PCS Simplified. और साथ में ही अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए वो तो अलग बात है, अगर आपको मेरी कंटेंट अच्छी लग रही है तो you can subscribe my channel, you can share my channel as it is as much as it possible. Thank you.